नमस्कार, संसार का आमी शात आठ आरव करिक मानिशरू जो छाओं। हरेक मानिशको जन्म बाट शुरू भाईकन शरेर को ब्रिद्री अर्थर जवानी और बुड़ेशकाल तेस्पचे मारण इस्तोप्र किरिया छो सबैको। यो जन्मदा को बेला और बुड़ेशकाल को बेला और मर्नु को बेला रुब्याजी लाय को बेला मा ज्याद ही संकट बेवर्नु परनी होंचा हरेक मानिशले आपनो जीवन मां। इसरी सर्षर्टे यार्दा खिरा यो जन्मा रा मिर्ट्टू रा भुड़ेशकाल रा जो नाना रुब्याजी अरो जलनु परने जीवन छा रा यो समय जादे छाडिक छा। कि बड़ी मां 100-100 बर्षों कम्ती मां एक दिन को परने होनु सक्था, एक अपता को, एक मेना को, एक बर्षों को जती को परने होनु सक्था। शर्षर्टत यार्दा खिरा इमृत्य आदिलाई लेयर ज्यादई दुखपोन जीवन देखिन छा। तरह यहोटाया राम्रो अवसर पनी छा तो अतुल निया अवसर अर्थात यो गाई भाईशी को को विड़ालो आदी को जो जन्म छा किनकी प्राणी को इसाबले मानिश्पनी प्राणी वित्रेगो हो है तो धेसे мир संसायर के मा जती पनी प्राणी अरुशंण तेस मधे मानिश्पनी नहीं वित्रेगो हो अपर मानिश्पत वहाएक अरु योणी मैं की मंचा बने खाली जन्म दुखः विहरनु पारने और ब्रिद्धता फ़िधन का च्वाह, ब्यहरण पहरना इंड, अफुआ पहरना है अफुछा छो इफ यह जीम जनाव आलन– शत्व नखमृम्पजवन का παत्ों सोठन ड्रस कई यहूदा न happenedaciones बाइदिक शास्त्र परम्परा छो गिता आधी को व्यवस्ता छो महा भारत रामेड आधी को उपलब्द छो अनि अगवान संकाराचारे को उपदेश्वरु उपलब्द छो अगवान पशिष्ट, अगवान कृष्ण, अगवान राम, अगवान साच्छेत शीवत संदे अब इस शबैले के देखायाको छो परने मनुष्य ले आपना जीवन मा आभूलाई आनूल परिवार्तन गर्नु शंभब्द छो अश्तो अबसर मानिश्लाई छो यो चाहिने धरमशास्त्र अरूले महात्मा अरूको जीवनिले महात्मा अरुको उपद्धिशले विभिन् इस्तोचाइनी आहमियोर लाई आफसर दियेको छहू। तियो आफसर ले आमले छोपनू पर्चा। किना बने? एकातिरा जन्मा मिरित्तु ले गाशी एको जीवन छह बने। अरको तरफा जन्मा रहित, रोग ब्यादी रहित, ब्रिद्ध रहित, मिरित्तु रहित, संधे आनंदे आनंदले अमर रूपले, आत्मा रूपले अर्थात परमात्मा रूपले आनंदे आनंदमा रही रहन सकने अवसर पनी छो एस्तो मौका पनी संसार का हमी सबे लाए विद्धामान छो तेसले हमले पशिकुप कुड़ा देखे रहा दूर दर्शी बाया रहा एथार्था कुरे लाए अमिले एती बेला विवेट पुर्वक हमले लिने करने होंचा किनकी हमले आपलाई पुरुषार्था बाट राम्रो लाइनमा अमिले लागाउन सक्यों बने हम्रो जो मिर्तो आदिक को जो दुखक अनुमप छो व्रिद्धा आदिक को जो दुखक अनुमप छो रोगव्यादियो रोगवाटको जो दुखको अनुमप छो अथवा गरिवी बाटको जो दुखको अनुमप छो अनिपरकार को चिंता, डर वाट जो दुख भई रहाएको छो, इस सबे को स्रमाधान चाने आमीले पाउनु सक्छों, त्यों हामोर हात्मा छो, त्यों अवसरा आमीले इस सर्गो किरपाले प्राप्ता छो, सबे लाएक। अब यह संदरो में, मिले यह संदर को सरगोच जयन सास्तर अष्ठावकर जीता हो, तिसको नौ प्रकरन अर्था नौ अध्यायों को चार सुलक उतरफाँ आम्रो द्यांदरिश्टे दियूं एस संदर में, अईले बिबिन्न कोरा बन्यों एस संदरो में यह सार सुलक लाए मि तेहां प्रकांडग यानी अस्टावकर ले संस्कृत में उपदेश दिनु भाग चा, अथार्द कुरा बताउनु भाग चा, रत्य उपदेश के चा बने, तियो शुलक मात्रे वही ना, पूरा अस्टावकर गिता के संपोन सुलक कस्तो चा बने, तियो विश्चो कर लाईयो सब इक लाईयो, कुने संप्रद आये, कुने देश विशेश, कुने विशेश धर्म संप्रद आये, तिसको लाईयो चानी दी एक होई ना तियो जो उपदेश हरु चा, तियो चाहिनी सब इम्मान आपको, सदाशक शांती, पाउन, सजिलाई, संभा भोश पनिकान, तिया धू सक बाती है कर दो चाहिनी सब्स्क्राइब को, मीसी इस होओं, सब्साइब सेघ्क दसको खचर्द आये, तिया सिस्टकट आ के सवुखान, मानिसलाई के तियो लाईयो चाहिना वाउसरों ति ना रहितारान वावाश, काम्माम भुष बान दोद आयु चाहिनो, अरएक मानिष्माणी दूहागर क्फुरा उसतो लघातार वयोकामी पाहशुम मानिष्माणी तो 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 कुरा, आनंदा, मिठा, कुरा आयं का हुँचन मानि भेरी, दुख का कुरा और इसेर लगातीर आयं का आय का हुँचन तुल्ऌ नाप हेल καना का खुरा आया का तुल्भर चुवफने आया का का अथो अनुकुल का प्रतिकुल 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 का प् निरंतर भाहिराय काहिं पांचुनुनुनुनुनुनुनुनुनुनुनुनुनुनुनुनुनुनुनुनुनुनुनुनुनुनुनुनुनुनुनुनुनुनुनुनुनुनुनुनुनुनुनुनुनुनुनुनुनुनुनुनुनुनुनुनुनुनुनुनुनुनुनुनुनु आहा निद्र बाठ ऊठे देखि Wednesday राति सुध्ध सम्महँ आने कुषया आरु किता मिठा अब यह बात कशेरे पार पाउने ते दोंद बात कशेरे पार पाउने ते दोंद बात कशेरे पार पाउने शुख दुख बात राख द्रेश आधी जो दोंद हो यह जो चित्त को परवाहा हो बृत्ती परवाहा हो चिंतन को बृत्ती परवाहा हो जो निरंतर चिंतन दुख तिन्ता डर आदी का विशेमा, शुख का विशेमा जो निरंतर हो, अब एस वाट कशेरे आफले उपाउने, रहाप पाउने तर, एस वाट कशेरे अभकास पाउने, एस वाट कशेरे छुटकारा पाउने, एस वाट कशेरे सांती पाउने, एस तो अवस्था वाट आफले जसले आपनो जीवन लाई प्रारवद माथी निर्भर रही रहनु होन्चा। प्रारवद माने आपनो भोग भाग माँ जे छा, आपनो लेखा माँ जे छा। यदि भी आपनो कर्म तो सपले गरी रहने पर्ने होन्चा। किाल्स कर्म तो कोई रहये पर्ने कोई रहा पर्ने कर्मapolis to। आपनो बिना कर्म तो कोई रहये के छा। सम्भशानी चा भिवन परूए तैसे वसे नो पर्ने दिशापीसा त‍थ आता नो पकोई उन्धा कर्माई हो। तैसी लाही है निर्वाः चला ही परो राई कईय है, परोहलों समस्कार मैं दियुम्षाम काम सघ्षा भंग कुणुम् उρत कार्मने अपनो रཁची अनुशार, उद्शे हाई अनुशार, समस्कार उनुशार, अपनो एकौम काम. वो साथ साथ है, आई मिले क्ये धायानागर नुपर्छा बनितिया, क्ये देखायेको चा बनितिया, तिसमें आई मिले संतोश लिनुपर्छा, जे जस्तो आपनो प्रारव्दा छा, भोगभाग छा, लेखा छा, एद्धे पी यह होई ना कि आपनो भाग्ये मा बर बरेर क्या हो तोगर आवर्टा उई ना, हाथ खुल्टाता उक सभाग खुल्ले है झम खुल्ले राखनो पर राखीयेको बनितिया, सभेले राम्रे के लागव लागवी जाष्तागरीयेको हून चा तरतिसको साथ-साथ है यहां परष्णर के जिग्यां साथ के चा जग्यां शु कशेरी यस्तो दुख चिन्ता डर को आवस्था में राग दे शुख दुख को भात आवरण में, आमिले कशेरी इस्थाई रुप में, परिपुन रुप में रहे ना, सक्छम बने, संदर में केचा बने नाखे रा, प्रारवद में आपनो ज्य छ, तेस में संतुष्ट रहे र जती पने राग दे सरु आंग्चन तेस में ततस्थ वायर, तेस तेकि असंगर बाए र, तेस तेकि अलग भायर, तेस लाई जानने वाला भायर, तेसको द्रस्टा बायर, तेसको साक्शी बाеньर, ती विविन्न तेकि अलग गय रही राखे र, य शरी योव जिब भआब पहित केवल अमर आत्मा भाव मा इसरी निरंतर आमी रही रहान शक्यों बने इसरी रही रहान शक्ने को नहीं मुक्ती हुन जो इसता को नहीं संदैशक शांती मिली रहानू सम्भभ हुन जो बनिकन तो चार सलोक में श्ताव गिताया को तो नम आध्याय अंतरगत इसतु कुरत यहां उल्लेक छो अर्थात छटकरी में केशा वहाने दोंद वन्ने कुरा अर्थात राग देश का दुखा वन्ने कुरा इनियारू संदैश चली रहाय को हुन चो मनुष्य को जीवन में इ यह जसत्व प्राप्त छर्ट तेस्पर्थी न गयरी आरा। तेस्पर्थी द्रिष्टी न दिए आरा। आपनो काम करदपे जेछ तेसलाई मत्र इधावत राखी थाना। पानी जो यह राग्दस आउनी जो जिव्भाप छौ जो मनुस्ष्य भाप छौ तेस्लाई भंदा, जिव्भाप को साक्षि, जिव्भाप लाई जाननेव अदिस्थान जो अमर आत्मा हो, ति आत्मा रुपले आफुलाई, निश्चित रुपमा लि राखेरा, रही अप्ठयार उपार ना सकते न, और को कुरा आपनो काम करता बेथाबत गरी रहा दाखे राहु मा पनी केत्तरूटी हुन पाउंदे न, और आपनो ले यो मनिश्य भाव रहित अर्था जीव भाव रहित अमर आत्मा भाव मा निरंतर भाव ना गरी राहे पसी, आपनो मन को थ परकार बताईयेको छो, यही बाटने आमी सबय को परमकल्यान हुन चो, यह आज अगो पर्शंगा आमी भोली फेरी एस पर्शंगा अगाडी बढ़ाऊने चों, तौसमलाई, नमस्कार.